इना सरकार मुर्दाबाद, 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 मुझसे नहीं, बलके सरकार के नुमायन दे से पूचे, कि बना गया काम किया जा रहा है चिरागों का पिशन नहीं बनाएगा सरकारी स्कूल है जहां पर गरीबों के बच्चे पढ़ते थे अभ उन पर सरकार की तलवार चलती नजर आ रही है हम आपको बतादे कि चराग योज़रा के तहट एक ऐसिस गेम सरकार लेकर आ रही है जिसके अंदर जो सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे जो है यदि वो प्राइवेट में चले जाते हैं तो सरकार प्राइवेट स्कूल को उन बच्चों की फिश देऊगी, तो कही सरकारी स्कूल को पर उन भाख्यों क? सब्सक्राइब के जो पूरे अंदर प्रोग्राम चलाई हूए चिराग योजना जो सरकार ले इसकूल लों को निजी आतियों में देने की जिसमें निजी भी दैलिया उपड़ने वाड़े बच्चे जो सरकारी स्कूल से जाएंगे उनकी सरकार देगी और जो सरकारी स्कूल हों बच्चे पढ़े उनकी फीस हवी बावकि देंगे सरकार की इस Beta का विरोद करता है इसके सा सरकार दूसरी हो जूनले कि आ हे जी तीन किलो मीटर यह नोती की संख्या का मैं उनको मरज करेंगे इस मरज की नीति के कहलाव 비ект का पर दर्शन है और यह स्कूल लों के अंदर कारियर रहता तीटी आपक है कि पूर्टीज लैब टेंट है या और दुसरे कच्छे करमचारी है उनको निमित करने की मांग करते हैं इसके जो भी भागिया मामलिक लटीची के सीपी के मेडिकल के यह तमाम मुद्धे अविलम स्कूल आप नहीं है तो कहीं न गई जो सारे स्टम प्राइवेट के जारतों स्कूल की भी वारी है यह सरकार जो नीजी सारदुन के डांचे हैं मेड़ों को तमाम लेकिन सिक्सा स्वासिया परिवैन और पाणी यह तो ऐसे काम है जो यह नीजी आतों दाने से सोचन होगा आपक कation क matar सिक्सा यह मानχे चल लेए कि लाब का है लेकिन चिक्सा से ऐसे ऐसे मतलव हमारे विए जशानिक भी है इसे हैं सकूल में लेकिन यहां वास्था में पैदावर यहीं से सिक्सा से यह अगर किसी देश का बच्चा सिक्सीत है पढ़ा लिखे तो सरकार भी जो निजी आतों में देखे और ये चाहती है सिख्षा कुछ लोगों तक पहुंचे और कुछ लोगों तक पहुंचेगी तो देश में परसीती क्या होगी गरीब का बच्चा ना पड़ पाएगा जब पड़ ने पाएगा नोकरी के लिए प्लाई निकरेगा ना डाक्टर बनेगा ना इंजिनरी का मजदूर का मजदूर प्राइवेट हो जाएंगे सरकारी स्कूल तो क्या गरीब कब चपड़ सकते हैं नहीं अब आप देखिए अपने अर्याना के अंदर जो मेडिकल की पीसे हैं बड़ी बड़ी उनुसिया उनकी जो पीसे हैं कहां बच्चे मतलब गरीब मापाप है कहां पे कर रहे हैं तो य इसकी वज़े से स्कूलों के अंदर स्टाप भी नहीं है मैडम नहीं है कोई भी टीचर्स वहां पर उपलब नहीं है जो और कहीं न कहीं उसकी वज़ा यही है कि जनता को सरकार अंपड रखना चाहती है ताकि वो गुलाम रहे और अपने सिकंजे अपने मुताबित यह आप देख छेते हैं कि जीला सिक्षिवाले के अंदर दीसी साब को ग्यापन देने के लिए अध्यापक संग है वो जा रहे है तो जो भी दर सक इस वीडियो को देख रहे हैं साथ की साथ इसे शेयर जूर करते हैं और हम आपको बता दे कि पहले भी आसे काफी मामले है जैस के अंदर क्या है कि जो गरीब है वो गरीब रह जाएगा और अंपड जो है वो अंपड रह जाएगा कहीं ना कहीं गरीबों पर जो है सरकार सिकंजा कस्ते नजर आ रहे हैं जो सरकारी सकूल है वो बंद करने की कगार पर आ जाते हैं और समय आप देखो कि सामने पुलिस ब वापिस लो वापिस लो तो आप देख्छेग है कि हैं कि यूजना के यहां पर नारे लग रहा है कि हम आपको बता दें में छिराग यूजना योजना आई जो है जिसके आंदर रहने वाला hebt इसको न पहले से के अंदर जो है दबे कुछले वर्ग का सोसंड क्या जाएगा सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले सरकारी स्कूल में नहीं पढ़ पाएंगे इस समय आप देख रहे हैं इस समय हम आपको जिला सची वाले से लाइव तसुर दिखा पारा है तो जो भी दर सक इस वीडियो को जरु रहे हैं साथ की साथ इसे जरू करते हैं हम आप को पता दे कि कहीं ना कई जो सरकारी स्कूल है उनका प्राइवेट किया रहा है तो जो भी तरसा कि वीडियो को देख रहा है साथ की साथ इसे सेर्जूर करते हैं यहां पर और भी लोग हैं जी क्या कहने चाहोगे देखिए हम यह कहने चाहते हैं सरकार जो नीजिकन का जंडा लेकर के चलिए है इसको हम किसी भी कीमत पे इसी चीज़े हैं जिनको बिल्कुल प्राइवेट कर दिया गए बिल्कुल सरकारी का तो नाम अंडिस्टानी नहीं नहीं देखिए इस सरकार का तो अजैंडा ही नीजिकरन है अगर सरकार नीजिकरन का होगा बढ़ाती है तो निश्ची तोर पर सिक्सा भी जाएगी स्वा इतिनीद्यों के लिए काम करना चाहती है यह सवाल मुझसे नहीं बलके सरकार के नुमाइंदे से पुछें से पूछें सर्पंस से पूछें मैले से पूछें कि आप आम जनता के लिए क्या कुछ कर रही है बढ़ा जी नाहीं ज़रूर लावेंगी ज़रूर लावेंगे नाहीं तूमा करा रहें। तो अब देच सकते हैं कि जो नई सिख्षानिती सरकार लेकर आ रही है चिराग योजना के बलबूते पर वो गरीबों का सोसन करना चाहती है जिसके चलते गरीब गरीब रहने वाला है अमीर अमीर रहने वाला है दबा कुचला रहे जाएगा और इस समय आप देख सकते हैं कि डिसी साब को यहाँ पर ग्यापन देने के लिए लोग जो है द्यापक संग जो है वो पहुंच चुका है यहाँ पर जो लोगा उनसे हम बाचित जुर्ण इंकलाबे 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 इंकल परमान मुर्दाबाद, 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 मुर्द कि लिए रोजगार के लिए रोजगार का पर बंद करो तो आप देख सकते हैं कि यह पर ग्यापन यह आप देख पा रहे हैं तो जो भी दरसक इस वीडियो को देख रहे हैं साथ के साथ करें हम आपको लाइब दिखा पा रहे हैं हर रोज एक स्कीम लेकर रही है लेकिन जो आज का हमारा मुद्धा है प्रदेश तरीया वो यह है कि सिरकार एक चिराग नाम की योजना लेकर कि आई है चिराग बड़ा सुन्दर सब्द है हमारे करों में चिराग आपके घरों में उनको सरकार कह रही है कि हम इनका बविश्या बनाएंगे हम यह कह रहे हैं कि जो प्लान जो योजना सरकार इनका बविश्या बनाने के लिए लेकर क्या रही है वो वास्तों में चिराग बुझाने का काम कर रही है चिराग योजना है कि आप मैं आपके बता देने चाहत हूँ छोटा है कि चिराग योजना के तयातिक सरकार ने फैसला ले लिया कि जो बच्चे सरकारी स्कूल में पढ़ रहे हैं अगर वो चाहें किसी भी प्राइवेट स्कूल में चले जाएं तो हम 1100 रुपए फीस उसकी सरकारी खाते से देंगे प्राइवेट स्कूल के मालिकों को दूसरा पक्स यह है कि सरकार जो सरकारी स्कूलों में बच्चे पढ़ रहे हैं उनसे फीस ले रही है मतलब दोहरा चरीतर यह है कि सरकार ने यह कह देगे सरकारी में पटगा तो फीस लेंगे अगर बटप्रायवेट के लिए लेकर यह आम चनता के बच्चों को बिचाने के लिए चिराग बुजाने का काम किया जा रहा है। चिरागों का पहीशां नहीं बनाया जा रहा लगावात प्युसरी बात ही कि है !! यह चिराग बुचा हिसिस सब्षक निजी करण का से कुल को ुठीच अंदर जो स्कूल है जिनके संख्या कम रह गई बच्छे उसमें है उनको एक बड़ श्कूल में मर्ज कर दिया और वहां जो स्टाफ है वह दूसरे स्कूल में जाये का जाएगा वहां पर जहां पर फॉस्ट खाल ली है तो पूरे पर देश में से जहां हम यह मान रहे हैं कि 50,000 पोश्टें खाल नी पड़ी हैं उन में से 40,000 पोश्टें ही खतम कर दी गई अगर यह मर्ज हो जाते हैं तो तो सीधा मतलब ही होगा कि जहां सवा लाख करमचारिया काम करते थे अब मातर 60,000 पे शिम्ट जाएगा और यह सरकार की योजना है हमारा सी दसी सब्सक्राइब करते हैं तो क्या सब्सक्राइब करेंगे और जो भी इनके सुझाव है उनको भी हम मान्यादी साब को जो है लिखेंगे ठीक है ना इन पर करो क्या कुछ आश्वासन दिया गया यह प्रोटोकॉल है परदर्शन करते हुए ग्यापन दिया है ग्यापन हमारा मान्ये मुख्य मंत्री महोदे के नाम है और उपायुक्त के माध्यम से दिया जाना है उपायुक्त महोदे कहीं बीजियोंगे तो नेक्स्ट जो अधिकारिया वो बेजते हैं ग्यापन दिया गया है और समय है अभी हरियाना विद्याले अध्यापक्संग का भी स्थापना दिवस है उसको भी मनाते हुए हम अगली विश्य की जो योजना बनाएंगे जिसमें हम पंचकुला, चंडिगड या अदिली का भी हमारा कर्येकरम हो सकता है जिसकी सारी जिम्मेदारी सरकार की हो तो आप देख सकते हैं इस समय हम आपको लाई तस्री जिला सची वाल्या से दिखा पा रहे थे जहां पर आप देखोगे कि डी सी साहब के माध्यम से जी हां मुक्या मंत्री के इनाप ग्यापन सोपा गया है जो चिराग योजना लेकर आई है सरकार उसके अंदर हम आपको बत तरसन करते हुए ग्यापन देते हैं तो जो भी तुरसक इस वीडियो को देख रहे हैं साथ की साथ इसे शेयर जुरू करते मैं रविंदर सर्पन सजसार क्यांति का माध्यम से आपको जीला सची वाल्या से लाइव अपडेट दे पा रहा था इसी के साथ जैहिंद जैभार प्यासब से दूब माधब झापको जैजेट